Dear student, we have to discuss about the world population and associated impact. अब वर्ल्ड पॉपुलेशन का एक इम्पैक्ट जो है वो है हमारे पास स्कूल चिल्ड्रन। इसमें न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, मिसाइल टेक्नोलॉजी, अब इन तमाम की एक जो हमारे पास दुनिया के अंदर हम इसकी तरफ बढ़ रहे हैं, उसके अंदर जो ख़तरनाक बात है वो ये है कि जब तक हमारे पास हमारी जो नई जनरेशन है वो एजुकेट नहीं होगी रिगार्डिंग पीस एंड जस्टिस, तो वो एक ख़तरनाक बात बन जाएगी। अब हमारे पास जो मेन काम है वो है प्लानिंग के साथ कि हमने अपने जो स्कूल के बच्चे हैं, हमने जो टारगेट शुरू किया था यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन से, उसके बाद हम sustainable development की तरफ आए और इसको लेके जब हम आगे चलते हैं तो हम कहते हैं कि हर बच्चा स्कूल में होना चाहिए। अब ये सारा ताल्लुक है हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ के साथ और हमारे प्लानिंग के साथ। अब देखें, फूड की भी बात हो गई, क्लीन वाटर की भी बात हो गई, इसके तो असरात मुरतब होते होते हैं, लेकिन इसके असरात जो आगे मुरतब हो रहे हैं वो हमारे मुरतब हो रहे हैं बच्चों के एजुकेशन के ऊपर। अगर हमारी ग्रोथ, पॉपुलेशन ग्रोथ अप्रोप्रिएट नहीं होगी तो हमारी प्लानिंग नहीं बन सकेगी। अब जैसे मैं एक आपको एग्जांपल देता हूँ, एक स्कूल है, हमने प्लानिंग की, हमने कहा कि इस स्कूल के अंदर एक क्लासरूम है और उसके अंदर तीस बच्चे हैं और ये तीस बच्चे हम दाखिल कर सकते हैं, और इसके लिए जो हमने क्वालिटी एजुकेशन के स्टैंडर्ड बनाए हुए हैं उस क्वालिटी एजुकेशन के स्टैंडर्ड के मुताबिक जो है हम इसको अरेंज करते हैं। अब उसी के लिहाज से ह्यूमन रिसोर्स का अरेंज है, टीचर्स के अरेंजमेंट है, उसी के लिहाज से रिसोर्सेज एलोकेट किए हुए हैं। आप जिसके अंदर कह दें कि तख्ता स्याह है, कुर्सी है, मेज़ है, बुक्स हैं, व्हाटसएवर जो रिलेटेड है। अब कॉन्सिक्वेंसेस की तरफ आ जाएं, हमारा प्लान था तीस का, हमारे पास रिक्वायर्ड बच्चे आ गए मोर देन फोर्टी।
अब देखें प्रॉब्लम हो गया हमारे पास। अगर हम इस फेज़ को लेके चलते हैं कि कोई बच्चा स्कूल से बाहर नहीं होना चाहिए तो हमारी क्वालिटी एजुकेशन असरअंदाज होती है, और अगर हम उनको नहीं लेके चलते तो हमारा लिटरेसी रेट असरअंदाज होता है। अब आप देखें, इससे, इस एग्जांपल से आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो गया और आप परसीव कर सकते हैं कि हम किस किस्म के मसाइल हमारे साथ पेश हो सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ, पहले नंबर पे आबादी कंट्रोल नहीं तो हमारे पास प्लानिंग अप्रोप्रिएट नहीं, प्लानिंग अप्रोप्रिएट नहीं तो अब एजुकेशन के सेक्टर के अंदर हमारे दोनों एस्पेक्ट, यानी एक एस्पेक्ट हमारा यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, तमाम बच्चों को स्कूल तक लेके आना, और दूसरा एस्पेक्ट हमारा क्वालिटी एजुकेशन। अब देखें ये दोनों हमारे असरअंदाज हो गए। अगर हमने बच्चों को दाखिल नहीं किया तो भी हमारे लिए प्रॉब्लम कि फिर भी हमारे टारगेट अचीव नहीं हुए। अगर हमने दाखिल कर लिया और हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है तो फिर भी हमारे पास प्रॉब्लम कि फिर क्वालिटी एजुकेशन का इशू आ गया। अब देखें जो रिक्वायर्ड हमारे पास नीड स्किल्स हैं, जो रिक्वायर्ड हमें चाहिए, हम बच्चों के अंदर जो बिहेवियर मॉडिफिकेशन के लिए जो एक्टिविटीज़ हैं, अब स्कूल कैसे प्लान करेगा? अब देखें ना, हमने ये तो स्कूल के एडमिनिस्ट्रेशन ने फैसला कर लिया कि हम बच्चे दाखिल कर लेते हैं, इसका मतलब है कि हमने एक चीज़ को फोकस कर दिया। दूसरी तरफ हमारे पास इग्नोर क्या हुआ? Quality education. अब क्वालिटी एजुकेशन जब इग्नोर हुई तो इसका मतलब है कि क्वालिटी एजुकेशन इग्नोर होने का मतलब ये है कि उनकी रिक्वायर्ड बिहेवियर मॉडिफिकेशन और रिक्वायर्ड स्किल्स उनके पास नहीं आई, लिहाजा जब वो सोसाइटी में जाएंगे तो स्किल्स नहीं होंगी, और अगर बच्चे को स्कूल में दाखिल नहीं करेंगे तो हमारा लिटरेसी रेट नहीं बनेगा। तो लिहाजा इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी मेन स्ट्रीम के अंदर हमारी सस्टेनेबिलिटी के लिए हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ जो है वो कितनी कंट्रोल्ड होनी चाहिए और हमारी प्लानिंग के साथ कितनी अलाइन होनी चाहिए। अगर वो प्लानिंग के साथ अलाइन नहीं होगी तो जैसे हमने डिस्कस किया, या तो हमारे पास क्वालिटी कंप्रोमाइज़ होगी या हमारे पास जो है ना लिटरेसी रेट हमारा कंट्रोल नहीं होगा।